क्या बीजेपी पार्टी को राहुल गांधी के बाद अब प्रियंका गांधी का खौफ सताने लगा है? राहुल गांधी पहले ही ये आरोप लगा चुके हैं कि बीजेपी ने मेरी छवि को बिगाड़ने के लिए करोड़ों करोड़ों रुपए खर्च किए ताकि मेरी छवि जो है वो बिगाड़ी जा सके। अब वहीं प्रियंका गांधी ने जब से संसद के अंदर शपथ ली है, उसके बाद से ही प्रियंका गांधी हर एक मुद्दे पर सरकार से सवाल जवाब कर रही हैं, सरकार की आंखों में आंखें डालकर हर एक सवाल का जवाब मांग रही हैं। वहीं इस बीच में प्रियंका गांधी ने संभल के मुद्दे पर लगातार सरकार को घेरा। अपने भाई राहुल गांधी के साथ वो जब संभल जाने के लिए निकली तो उन्हें संभल जाने से जब रोका गया तो उन्होंने योगी सरकार, मोदी सरकार सबको लपेटे में ले लिया। फिर उसके बाद संसद के अंदर भी लगातार इंडिया गठबंधन की तरफ से अडानी के मुद्दे पर सरकार को घेरने का काम किया और साथ ही में प्रियंका गांधी ने संसद के अंदर चलने वाले हर एक प्रोटेस्ट के अंदर इंडिया गठबंधन का साथ दिया और वहीं मीडिया के जरिए बीजेपी सरकार से कड़े सवाल पूछते हुए प्रियंका गांधी नजर आई। अब क्या प्रियंका गांधी का ये रूप जो है बीजेपी पार्टी को खटकने लगा है और अपनी इस खटकन को दूर करने के लिए अब बीजेपी पार्टी की आईटी सेल को खुला छोड़ दिया गया है, जिससे प्रियंका गांधी को एक नेता होने के नाते या फिर गांधी परिवार का होने के नाते ही नहीं बल्कि एक महिला होने के नाते भी क्या उन्हें अब अपमानित किया जाएगा। दरअसल प्रियंका गांधी को लेकर पिछले कुछ समय से कुछ ऐसी ऐसी अभद्र टिप्पणियां की जा रही हैं, उनकी कुछ तस्वीर को शेयर करके उन पर ना जाने कैसे कैसे शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो मैं शायद इस कैमरे के आगे भी आपको ना बता पाऊं, ना बोल पाऊं कि किस तरीके के भद्दे और नीच गलीच शब्द जो हैं वो प्रियंका गांधी के खिलाफ इस्तेमाल किए जा रहे हैं। और उसमें से अगर मैं आपको दिखाऊं तो वैसे तो आपको हजारों दर्जनों पोस्ट मिल जाएंगी, उसमें से मैं एक पोस्ट आपको दिखाती हूं कि भी क्या किस तरीके से प्रियंका गांधी को बदनाम करने के लिए किस तरीके की भाषा या कहूं किस तरीके की नीच गलीच भाषा का इस्तेमाल किया जा रहा है। देखिए आप ये तस्वीर जो शेयर की जा रही है प्रियंका गांधी की और उस पर किस तरीके के अभद्र कमेंट्स किए जा रहे हैं। ये देखिए किक्की सिंह जो लिखती हैं, लगता है किसी के यहाँ बच्चा हुआ है। अब जो लोग इस बात को, इस कथन को समझ रहे होंगे तो अब आप सोचिए कि किस तरीके से प्रियंका गांधी जो अब पहले नेता विपक्ष थी, अब सांसद बन चुकी हैं, वो किस तरीके से जो उनके ना चाहने वाले लोग हैं उनको किस तरीके से खटकने लगी हैं कि उनके लिए किस तरीके की भाषा शैली का इस्तेमाल किया जा रहा है। सबसे बड़ी चीज आप ये देखिए कि प्रियंका गांधी जो लगातार बहुत बार कह भी चुकी हैं कि मोदी जी, मोदी जी तो उनके यहाँ पर तो लिस्ट तैयार की जाती है कि मुझे कांग्रेस पार्टी या विपक्ष ने कितनी कितनी गालियां दी, मुझे क्या कुछ बड़ा भड़ा पैच, मुझे क्या कुछ भला बुरा कहा गया, इस चीज की उनके यहाँ पर लिस्ट तैयार की जाती। अगर हमारे यहाँ पर अगर यही चीज अगर तैयार की जाने लगे, अगर इसी चीज पर रिसर्च की जाएगी तो हमारे यहाँ ना जाने कितनी किताबें जो है वो भर जाएंगी कि गांधी परिवार ने ना जाने क्या-क्या सुना होगा। आप प्रियंका गांधी का खुद ये वीडियो देखिए जिसमें उन्होंने ये बात कही है।
मैंने पहला ऐसा प्रधानमंत्री देखा है बहनों और भाइयों, पहला देखा है
ನಾ-
जो आपके सामने आकर रोता है कि मुझे गाली लग रही है, मुझे गाली दे रहे हैं।
ನಾನು ಮೊದಲ್
आपके दुख सुनने के बजाय अपना दुखड़ा आपको सुनाते हैं। और, और किसी ने उनके ऑफिस में बैठकर एक लिस्ट बनाई है। अरे आपके दुखों की लिस्ट नहीं है वो, वो आपकी समस्याओं की लिस्ट नहीं है। वो ये लिस्ट नहीं है कि किसानों की क्या समस्या है, हमें क्या करना है। वो ये लिस्ट है कि मोदी जी को कितनी बार किसने गाली दी है। कम से कम एक पन्ने पे फिट तो आ रही है। अगर मेरे परिवार को जो गालियां दी हैं इन लोगों ने, हम लिस्ट बनाना शुरू करें तो हम किताब पे किताब पे किताब छपवा लेंगे। हिम्मत करो, हिम्मत करो मोदी जी, मेरे भाई से सीखो।
ಸಂದರ್ಭದ
मेरा भाई कहता है गाली क्या, मैं गोली खाऊंगा इस देश के लिए। मेरा भाई कहता है सच्चाई के लिए मैं खड़ा रहूंगा। तुम गाली दो, गोली दो, छुरा मारो, कुछ भी कर लो। घबराओ मत मोदी जी, घबराओ मत। ये सार्वजनिक जीवन है, इसमें ये सब सहना पड़ता है, हिम्मत रखनी पड़ती है, आगे बढ़ना पड़ता है।
ಮೋದಿ ಅವರೇ, ಮೋದಿ ಅವರೇ.
सबसे बड़ी चीज एक पोस्ट में आपको दिखाती हूँ जहां प्रियंका और राहुल गांधी दोनों भाई बहन हैं। अब कुछ लोगों को या कहूं कि बीजेपी पार्टी को ये भाई बहन का रिश्ता भी इतना ज्यादा खटकने लगा, इतना ज्यादा दिक्कत देने लगा, या फिर उन्होंने सोचा कि कुछ नहीं मिल रहा तो भाई बहन जैसे पवित्र और पावन रिश्ते पर भी उंगलियां उठाई जाएं, इस पर भी राजनीति की जाए। बीजेपी पार्टी और लोगों को तो आप छोड़िए, आप बीजेपी पार्टी के खुद के ऑफिशियल हैंडल से किस तरीके की वीडियो शेयर की जाती है और उस पर किस तरीके की भाषा का इस्तेमाल किया जाता है, आप इस पोस्ट के अंदर देखिए। ये एक पुरानी पोस्ट है, लेकिन आप फिर भी देखिए, आप समझ पाएंगे कि शुरू से लेकर अंत तक किस तरीके से, खैर अंत अब इस चीज का है या नहीं ये भी देखने वाली बात होगी, लेकिन किस तरीके से शुरुआत से जहां पहले राहुल गांधी, अब प्रियंका गांधी को भी किस तरीके से बदनाम करने की या कहें कि अभद्र टिप्पणी कर-, की जा रही है, वो जरा आप समझिए। प्रियंका गांधी और राहुल गांधी की तस्वीर शेयर करते हुए बीजेपी के, अ, ट्विटर हैंडल से लिखा जाता है, एक आम भाई बहन जैसा नहीं है राहुल गांधी और प्रियंका का रिश्ता। प्रियंका राहुल से तेज है, पर राहुल के इशारे पर ही पार्टी नाच रही है। सोनिया गांधी भी पूरी तरह राहुल के साथ हैं। घमंडिया गठबंधन की मीटिंग से प्रियंका का गायब होना यूं ही नहीं। वीडियो में देखिए कैसे बहन का इस्तेमाल सिर्फ चुनाव का प्रचार करने के लिए किया जा रहा है।
और जो ये वीडियो है ना, इस वीडियो को मैं आपको यहाँ दिखा नहीं सकती, कभी कॉपीराइट का कोई इशू आ जाए, लेकिन मैं आपको इस वीडियो में जब मैंने इस वीडियो को देखा तो इसके शुरुआती जो कुछ अंश थे ना, उसके अंदर किस तरीके से प्रियंका और राहुल गांधी के संबंधों को किस गलत आप कह सकते हैं, किस तरीके से उसको दिखाने और बताने की कोशिश की गई। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान भी आपको याद होगा कि किस तरीके से राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की कुछ तस्वीरें शेयर करते हुए बीजेपी पार्टी के कुछ नेताओं ने कितनी घटिया और अभद्र टिप्पणी कर दी थी। और ये वीडियो भी कुछ आप समझ लीजिए, इस वीडियो, ये जो वीडियो शेयर किया गया ये तीन सितंबर का वीडियो है, जो कि नौ बज के चार मिनट पर सुबह के टाइम ये शेयर किया गया था। और इस वीडियो को अगर आप खुद जाके उस ट्विटर हैंडल पर देखेंगे तो आप खुद समझ पाएंगे कि किस तरीके से इस वीडियो को बनाया गया, किस तरीके से इस वीडियो को क्रिएट करने की कोशिश की गई ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक वो संदेश पहुंचाया जा सके जो घटिया मानसिकता उन लोगों के अंदर बैठी हुई है जिसने ये वीडियो जिन लोगों ने बनाया और तैयार करने की कोशिश की गई। भले ही उसको आगे जाकर राजनीतिक रूप दे दिया गया, हाँ, भले ही राजनीतिक तौर पर दिखाया गया कि किस तरीके से प्रियंका गांधी और राहुल गांधी के रिश्ते जो हैं उनमें जो सच्चाई दिखाई जाती है, बहन भाई का प्यार दिखाया जाता है, उसमें बल्कि कड़वाहट है। लेकिन जब आप इसके शुरुआती अंश देखेंगे ना तो आप खुद समझ पाएंगे कि किस दृष्टिकोण से और किस नजरिए से इस वीडियो को बनाया गया है। और इस बीच में जब राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को लेकर इस तरीके के कई वीडियोस और फोटो शेयर किए गए, इस बीच में प्रियंका गांधी का जो संसद के अंदर का एक फोटो शेयर किया जा रहा है, इस पर कुछ लोगों ने अपनी प्रतिक्रियाएं दी हैं, जरा आप वो भी देखिए। क्रांति कुमार लिखते हैं, सोशल मीडिया पर कुछ हिंदू जो खुद को संघी विचारधारा का वाहक कहते हैं, प्रियंका गांधी को इस तस्वीर के जरिए अपमानित करने वाली पोस्ट कर रहे हैं। एक महिला को अपमानित करके हिंदू संघी हिंदू धर्म और इंडिया को बदनाम कर रहे हैं। सोचिए, जो लोग एक तस्वीर के माध्यम से प्रियंका गांधी को अपमानित कर रहे हैं, क्या ऐसे लोग अपने घरों की महिलाओं का सम्मान करते होंगे? सोशल मीडिया पर संघियों की इस हरकत को ईव टीजिंग यानी छेड़छाड़ कहा जाता है। छेड़छाड़ अब केवल सड़कों पर नहीं होती, सोशल मीडिया और इंटरनेट पर भी महिलाएं अब सुरक्षित नहीं हैं। वाकई ये बात जो ये आखिरी जो इस ये दो अंश थे, ये प्रियंका गांधी के अलग हटके भी अगर हम देखा जाए तो आज के टाइम में जो छेड़खानी है महिलाओं के साथ, अभद्रता जो है वो गली, चौक, चौराहे, सड़क, बस, ट्रेन यहीं पर नजर नहीं आती। अब सोशल मीडिया के जरिए भी और एआई का इस्तेमाल करके भी किस तरीके से महिलाओं को बदनाम करने की फेक वीडियोस जनरेट किए जाते हैं ताकि महिलाओं को बदनाम किया जा सके, उन पर उंगलियां उठाई जा सके। और इस बीच में प्रियंका गांधी के फोटो को शेयर करते हुए किस तरीके से उनके ऊपर टिप्पणियां की जा रही हैं, घटिया टिप्पणियां की जा रही हैं। अब आप समझ सकते हैं कि शाम दाम दंड भेद हर तरह की नीति अपनाकर कैसे भी करके किसी को डिफेम किया जा रहा है यहाँ पर। और उसके बाद आप देखिए, कृष्णकांत कहते हैं, इस तस्वीर को वायरल करके आईटी सेल वाले प्रियंका गांधी को ट्रोल कर रहे हैं। जहर की राष्ट्रीय फैक्ट्री के संस्थापक को मालूम नहीं है कि प्रियंका गांधी और नरेंद्र मोदी में अंतर है। मोदी रोने लगते हैं, प्रियंका गांधी रोती नहीं बल्कि इनकी बेचारगी पर हंसती हैं। उन्होंने राहुल गांधी की छवि खराब करने के लिए उन पर जितना पैसा, जितनी ऊर्जा और जितने आदमी खर्च कर दिए, प्रियंका गांधी को लेकर भी वही करेंगे। अब यह अलग बात है कि इससे होने वाला कुछ नहीं है। उन्होंने महात्मा गांधी, सरदार पटेल, पंडित नेहरू तक को नहीं छोड़ा तो प्रियंका गांधी की क्या ही बात करे। डरपोक लोग हैं जिससे खतरा दिखता है, उसकी छवि खराब करने के लिए, चरित्र हरण करने के लिए अभियान चलाते हैं। ये संघी सत्तर साल से नेहरू की लंगोट में झांक रहे हैं। दूसरे को बदनाम करने के चक्कर में संघी नंगे हो गए। पूरा गोडसे गिरोह एक अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचारी को बचाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है। और सबसे बड़ी चीज, अगर आपको लगता है कि प्रियंका गांधी जो है परेशानी खड़ी कर सकती हैं, प्रियंका गांधी जो बात बोलती है तो आप भी उसका तर्क वितर्क करिए, उस बात पर भी आप तर्क वितर्क करिए, आप भी अपनी सरकार की योजनाएं दिखाइए, आप अपनी सरकार के अच्छे काम दिखाइए, ताकि जो विपक्ष बोल रहा है उसके, उसको भी चुप कराया जा सके। लेकिन ये किस तरीके की घटिया चीज है कि एक महिला होने के नाते, एक, एक सांसद होने के नाते, नेता विपक्ष होने के नाते आप इस तरीके की घटिया हरकतों पर उतर आएंगे। बहरहाल अब आप लोग क्या कुछ कहेंगे, क्या ये किसी हेल्दी राजनीति का, हेल्दी पॉलिटिक्स का क्या ये सिंबल है? बहरहाल आप लोगों का अब जो भी इस वीडियो को लेकर आपका दृष्टिकोण है वो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और ऐसी वीडियो से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए online news Bharat. Online news Bharat को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।